Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे आलू की french fries, जो घर पर ही बड़े आराम से और बड़ी आसानी से बनाई जा सकती है। आलू के फ्राइज़ सभी को बहुत पसंद होते हैं, बच्चे बड़े सभी को ये बहुत अच्छी लगती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस रेसिपी को। इसके लिए हमने पांच आलूओं को अच्छे से धो करके ले लिया है और इनको हम बीच में से इस तरह से कट करेंगे। हाफ कट करके फिर उसका हाफ हमने कट करना है और फिर उस हाफ का फिर से हाफ कट करना है। तो जिस तरह से दिखाया जा रहा है उसी तरह से आप आलू को कट कर लीजिए। और इसमें एक विशेष बात यह है कि हमें इनका छिलका नहीं उतारना है, क्योंकि ये फ्राइज़ छिलके के साथ ही अच्छे लगते हैं। तो इस तरह से हम इनको पतला पतला काट लेंगे और कहीं से अगर आलू ख़राब है तो हम उसको निकाल देंगे। तो पतले पतले स्लाइस हम आलू के, ज़्यादा पतले भी हमने नहीं करने हैं, ठीक से हिसाब के हम इनको करेंगे। और इस तरह से हमने सभी आलूओं को काट लिया है। काटने के बाद हम इनको नहीं धोएंगे। तो अब हम एक बड़े बाउल में इन सभी आलूओं को डालेंगे और इसके अंदर हम अब कुछ मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर, जिसमें हमने दो चम्मच, जो रोज़ाना इस्तेमाल में आने वाली चम्मच है, दो चम्मच कॉर्नफ्लोर के डाले हैं। और इसके साथ ही हम एक चम्मच मैदे की भी डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे मसाले। यह भी हमने थोड़ा सा इसमें अजवाइन डाला है। अजवाइन के बाद अब हम इसमें बाकी के मसाले मिलाएंगे। इसमें लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक को मिलाएंगे। थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे हींग, इसमें इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और थोड़ा सा ओरिगेनो और डाल दी है और थोड़ा सा भुना हुआ आधी चम्मच भुना हुआ जीरा, थोड़ा सा चाट मसाला। इन सभी चीज़ों को मिला करके हम अच्छे से हाथ के साथ इस सारे मसाले को आलू के ऊपर मिक्स करेंगे ताकि सारा मसाला आलू के ऊपर कोटेड हो जाए, पूरे आलू अच्छे से इसमें कोट हो जाए। और इसके बाद हमने इसको रखना नहीं है। इसके साथ ही हमने तेल को पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था और गरम-गरम तेल में ही हम इन आलूओं को डालेंगे।
और ये प्रक्रिया हम तेज़ आंच पर तेल को रख कर ही करेंगे। अगर हम धीमी आंच पर करते हैं तो आलू के अंदर तेल ज़्यादा चला जाता है और वो इतने अच्छे नहीं बनते हैं। तो ये देखिए हमारे कितने सुंदर, कितने अच्छे से आलू के फ्राइज़ तैयार हो गए हैं। इसी तरह से हम बाकी के सभी आलूओं को तल के निकाल लेंगे और सारे बैच हम इसी तरह से बना करके तैयार कर लेंगे। तो जब तक हमारे ये आलू फ्राई हो रहे हैं तब तक आप वीडियो को लाइक कर लीजिए। चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि इस प्रकार की अन्य और भी वीडियोस आपको सबसे पहले और आसानी से मिल सके। तो इस तरह से हम सभी आलूओं को फ्राई करके एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमारा दूसरा बैच भी तैयार हो गया है और ये कितने अच्छे और क्रिस्पी और करारे बने हैं। तो इसी तरह से हम सभी आलूओं को बना लेंगे और ये हमारे फ्राइज़ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छे बने हैं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी को लाइक करें, सब चैनल को सब्सक्राइब करें और बाद में हम इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला ज़रूर डालेंगे ताकि इसके अंदर एक अच्छा सा टैंगी टेस्ट आ जाए और खाने का स्वाद दो गुना बढ़ जाएगा। तो ये थे हमारे आलू के फ्राइज़। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर अवश्य कीजिए। तो मिलते हैं अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।